Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं लेके आई हूँ विंटर फ्लावरिंग प्लांट का अपडेट। कौन कौन से प्लांट मेरे गार्डन में रेडी हुए हैं विंटर के। तो देखिए, स्टार्टिंग कर रहे हैं हम गजानिया से, जो कि बहुत ही खूबसूरत फ्लावर खिला हुआ है। और ये सारे जितने भी प्लांट हैं ये मेरे लास्ट ईयर के बच गए थे, जिनको मैंने फिर से लगाया था। और इसमें मैंने वीडियो भी शेयर किया हुआ था लास्ट ईयर के बचे हुए प्लांट्स को किस तरह से हम फिर से लगाएँ। तो देखिए, अब सब में बर्ड बनना स्टार्ट हो गई और सारे ही प्लांट सेट हो गए हैं। जल्दी ही इनमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग देखने को मिलेगी। दूसरा, marigold काफ़ी टाइम से मेरे गार्डन में खिल रहा है, लेकिन जो इस तरह का ये बुशी वाला marigold है वो एक ही प्लांट रेडी हो पाया है। बाकी जितने भी हैं इस तरह के पेटल्स वाले हैं। तो अब मैं इनकी कटिंग लेके लगाऊंगी ताकि ये वाले मेरे पास काफ़ी सारे हो पाए। यहाँ हमारे कलांचू में भी अच्छी फ्लावरिंग होना, बर्ड बनना स्टार्ट हो गई है। और कलांचू के साथ साथ मदर ऑफ मिलियंस प्लांट पे भी फ्लावरिंग बर्ड बन गई है, जो कि काफ़ी अच्छे फ्लावर इसमें खिलते हैं। तो मैं दिखाऊंगी आपको जब इसमें फ्लावर खिलेंगे। यहाँ पे भी कलांचू था और ये हमारा salvia, ये दूसरी बार फ्लावर आ रहा है इसमें। और ये टुरोनिया, इसमें जितने भी फ्लावर थे मैंने कट करके इसे रिपोर्ट किया था। अब दोबारा से उसमें फ्लावरिंग आना स्टार्ट हुई है। ये zinia का प्लांट मैंने अपने शॉपिंग वीडियो में शेयर किया था, तब आपने देखा होगा ये प्लांट कितना मुरझाया हुआ सा था। अभी आप देखिए कितने अमेजिंग से फ्लावर इसमें खिले हुए हैं। तो जब भी आप नर्सरी से प्लांट लाएं, उसके कुछ जो फ्लावर पहले से हैं उन्हें हटा के बाद में प्लांट को रिपोर्ट करें तो प्लांट अच्छी ग्रोथ करता है और फिर उसमें अच्छी फ्लावरिंग भी होती है। यहाँ पे भी कलांचू है और ये है वर्बीना जिसमें बर्ड बनी हुई है। और ये हमारे gerbera, gerbera में भी फ्लावर ये वाला तो काफ़ी दिन से खिला हुआ है और बाकी भी इनमें और भी बर्ड बनना स्टार्ट हुई है। अभी मैं आज ही मैंने इन्हें मस्टर्ड केक का लिक्विड फर्टिलाइज़र दिया है। ये वाला marigold भी मैंने शॉपिंग वीडियो में शेयर किया था, इसके सारे फ्लावर मैंने कट कर दिए थे। अब आप देखिए कितनी सारी बर्ड बन गई हैं। ये कलांचो जो मैं अभी लेके आई थी और ये मेरे सारे gerbera लास्ट ईयर के ही है और इसमें भी अच्छी फ्लावरिंग स्टार्ट होने वाली है। देखिए इसमें एक ये और एक ये दो बर्ड और भी बनी हुई हैं। एक बार इनके फ्लावर खिलने के बाद काफ़ी दिन चलते हैं। ये वाला मेरा गुड़हल का प्लांट छोटा है, उस अकॉर्डिंग इसमें एक दो एक दो फ्लावर डेली खिलते हैं। और सनफ्लावर एक टाइम पे मेरे पास ढेरों सनफ्लावर थे, लेकिन लास्ट ईयर मैंने इन्हें नहीं लगाया था। ये प्लांट खुद से निकला था तो मैंने यूं ही लगा दिया है। और adenium में भी एक के बाद एक फ्लावरिंग आ रही है। मैं सोच रही थी इसकी फ्लावरिंग ख़त्म हो तो मैं इसकी कटिंग ट्राई करूँगी लगाने का। और यहाँ पे हमारे पिटूनिया में भी बर्ड बन गई है और मेरे ख्याल से इसमें येलो या वाइट कलर का फ्लावर आएगा। और नो फ्रेंड्स, ये वाला पोर्शन थोड़ा इग्नोर करिएगा। मैं फिर से यहाँ पे प्लांट्स को इधर उधर सेटिंग कर रही थी तो सब मैसी था।
यहाँ पे मैंने कलांचो की छोटी छोटी कटिंग्स लगाई और उनमें फिर से बर्ड बनना स्टार्ट हो गई है। यहाँ पे देखिए हमारा पेंडानस, ये जो पूरी तरह से मंकी डैमेज करके गए थे, अब काफ़ी बुशी हो रहा है, काफ़ी प्यारा सा लग रहा है। ये गोम्फ्रेना है तो समर के प्लांट पर ये साल भर फ्लावरिंग कर सकते हैं। अभी तो मैंने इनकी केयर नहीं की, इसमें ढेरों प्लांट निकल आए हैं। देखिए ये मदर प्लांट है, उसी के इस तरह से फ्लावर जब गिरते हैं मिट्टी में तो खुद से निकल आते हैं। तो मैंने तो बिल्कुल भी उनकी केयर नहीं की। और ये है हमारा हाइब्रिड गुड़हल, तो इसमें काफ़ी बड़ा फ्लावर आता है, लेकिन कुछ पेस्ट लगे हुए हैं। यहाँ पे कॉप्सकॉम है जो कि यूँ ही अपने आप निकल आया है। और यहाँ पे सारे क्रिसंथेमम में अब बर्ड बनना स्टार्ट हो गई है, बहुत ही जल्दी ये ब्लूमिंग करेंगे। और ये वाला जो मैं परचेज़ करके लाई थी तो उसमें फ्लावर काफ़ी टाइम से खिले हुए हैं। हमारा यूफोरबिया मिली भी अब फ्लावरिंग करना स्टार्ट कर रहा है। और हमारे ये वाले बोगनवेलिया देखिए कितना प्यारा कलर है, छोटा सा है वो प्लांट। और ये वाला तो बड़ा है लेकिन थोड़ा दूर है तो मैं इसकी प्रूनिंग नहीं कर पाती। है देखिए प्रूनिंग की ज़रूरत है इसकी, अगर कुछ ब्रांचेस को मैं कट करूँ तो और अच्छी फ्लावरिंग देखने को मिलेगी। यहाँ पे भी हमारा एक मदर ऑफ मिलियंस का प्लांट है, तो इसमें भी बर्ड बन गई है पूरी, एकदम छत्ते जैसा, ऐसे अम्ब्रेला जैसे इसमें फ्लावर आते हैं। मैं दिखाऊंगी ज़रूर जब इस पे वीडियो बनाऊंगी। यहाँ पे सारे रोजेज़ की मैंने प्रूनिंग थोड़ा लेट करी थी तो इनमें अब न्यू न्यू ग्रोथ आना और बर्ड बनना स्टार्ट हो गई है। तो जब इनमें फ्लावरिंग होगी वो भी शेयर करेंगे। ये देखिए अभी मैं जो रिसेंटली नर्सरी से ख़रीद के लाई थी वो प्लांट। और ये देखिए ये हमारा है टच मी not छुई मुई का प्लांट। तो ये बच्चों को बहुत पसंद आता है ये प्लांट। और इसके जो सीड है इस तरह से बनते हैं। देखिए फ्लावर स्पेंड होने के बाद इस टाइम पे इसमें बहुत सारे सीड बन रहे हैं जो कि गिरे हैं इसी पॉट में और ढेरों सारे प्लांट निकल आए हैं। तो ये भी इजी ग्रोइंग प्लांट है। और यहाँ पे कुछ प्लांट को मैंने कल ही रिपोर्ट किया है, ये जेरेनियम है और कुछ मुझे डहलिया के सैपलिंग्स मिले कहीं से तो वो भी मैं लेके आई थी। और इस पर तो मैंने कल ही वीडियो डाला है।
इसमें जो ग्रोथ आएगी तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी। और यहाँ पे देखिए ये हमारा एक और हाइब्रिड गुड़हल जिसमें काफ़ी अच्छे फ्लावर खिले हैं और इस प्लांट को मैंने जब प्रून किया था तब इस पर वीडियो शेयर किया हुआ था, उसके बाद के ये फ्लावर है। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरह से था मेरा winter garden का अपडेट। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। Okay friends, bye.